हेलो इन्वेस्टर्स, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं gtl infrastructure limited के बारे में और साथ ही डिस्कस करेंगे इसके रिगार्डिंग कुछ लेटेस्ट अपडेट्स। gtl infra की आज की मार्केट की प्राइस की बात करें तो फिलहाल ये स्टॉक हमें three rupees point seventy six पैसे पर ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है और आज भी स्टॉक में हमें एक फाइव परसेंट की स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट लगती हुई नजर आ रही, जिसके चलते पिछले एक महीने की बात करें तो पिछले एक महीने में स्टॉक ने अराउंड हमें वन फोर्टी टू परसेंट के रिटर्न्स देते हुए नजर आ चुका है और अभी भी स्टॉक में हमें एक अच्छी तेज़ी के साथ एक अच्छा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। लेकिन फिलहाल स्टॉक के लिए जो सबसे अच्छी पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पे निकलती हुई नजर आ रही है वो है gtl infra ने अपने पिछले पाँच सालों का जो सबसे हाई है उसे यहाँ पे ब्रेक किया, जहाँ पे इससे पहले gtl infra का जो पिछले पाँच सालों का जो सबसे हाई हमें देखने को मिल रहा था जो कि अराउंड हमें थ्री रुपीज़ सिक्सटी पैसे का देखने को मिल रहा था और फाइनली स्टॉक ने आज उस अपने पिछले पाँच सालों का हाई को यहाँ पे ब्रेक किया है, जिसके चलते हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं बहुत जल्द स्टॉक में आपको और भी बड़े टारगेट्स आने वाले कुछ दिनों में देखने को मिलते हुए नजर आएगी, जहाँ से ये स्टॉक आपको ईजिली शॉर्ट टर्म में सिक्स और सेवन रुपीज़ के टारगेट्स बहुत जल्द दिखाते हुए नजर आ सकता है। gtl infra के डिलीवरी वॉल्यूम पे आप नोटिस करोगे तो स्टॉक में हमें एक अच्छी खासी बाइंग तो काफ़ी लंबे समय से होते हुए नजर आ रही है, जहाँ पे रिसेंटली पिछले कुछ दिनों पहले स्टॉक में हमें एक डाउनफॉल भी देखने को मिला था डिलीवरी वॉल्यूम पे, लेकिन पिछले तीन दिनों से आप कंपेयर करोगे तो डिलीवरी वॉल्यूम में हमें एक अच्छा खासा जंप आते हुए नजर आ रहा है। जैसे जैसे gtl infra का प्राइस बढ़ते हुए नजर आ रहा है वैसे वैसे gtl infra में जो जंप इन डिलीवरी है वो भी हमें एक अच्छी खासी देखने को मिलते हुए नजर आ रही है। जहाँ पे पिछले वीक की डिलीवरी वॉल्यूम को भी आप कंपेयर करोगे, जहाँ पे पिछले वीक हमें अराउंड फिफ्टी फोर्टी एट परसेंट के अराउंड देखने को मिल रही है, लेकिन इस वीक में आप नजर डालोगे तो अराउंड fifty eight percent, fifty eight percent और सेवेंटी परसेंट ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए नजर आ रहा है, जिसके चलते हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं आने वाले कुछ वीक तक हमें इसी तरह gtl infra में कंटिन्यूसली अपर सर्किट लगते हुए नजर आएगी। और जैसे कि आपको मैं हमेशा बोलता हूँ आने वाले समय में gtl infra आपको एक मल्टी बैग रिटर्न्स हंड्रेड परसेंट यहाँ से देते हुए नजर आने वाला है।
gtl infra की आज की कुछ बड़ी अपडेट्स के ऊपर चर्चा करें तो एक तरफ आप नोटिस करोगे तो gtl infra में हमें एक अच्छी खासी तेज़ी काफ़ी लंबे समय से देखने को मिल रही है और आने वाले कुछ दिनों के अंदर आपको बजट 2024 भी देखने को मिलेगा, जिसके चलते gtl infra में भी हमें एक अच्छा खासा पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ते हुए नजर आएगा। क्योंकि बजट 2024 पे आप नोटिस करोगे तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो मेन फोकस होने वाला है वो होने वाला है defence, railway, infrastructure and renewable energy के ऊपर। और किसी भी कंट्री का जब डिफेंस, रेलवे और इंफ्रा को स्ट्रॉन्ग करने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है टेलीकॉम सेक्टर। तो ऐसे में हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं स्टॉक में हमें एक काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिलेगी, जहाँ पे रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने टेलीकॉम सेक्टर के ऊपर काफ़ी बड़े उनके प्लान है, जहाँ पे फोर जी सर्विस और फाइव जी सर्विसेज को ऑल ओवर इंडिया में बहुत जल्द रोल आउट करना और साथ ही गवर्नमेंट के आने वाले फ्यूचर प्लान्स में सिक्स जी के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा हमें फोकस देखने को मिल रहा है। जहाँ पे इस आर्टिकल पे आप ध्यान से पढ़ोगे तो जहाँ पे मार्केट एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट इन सेक्टर्स पे काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट करते हुए नजर आएगा, जिसके चलते हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं आने वाले चार या पाँच सालों तक इन सभी सेक्टर्स में हमें एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिलेगी। और जैसे कि आपको मैं हमेशा वीडियो में बोलता हूँ कि आने वाले समय में gtl infra आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न्स देते हुए नजर आएगा, क्योंकि रिसेंटली आप नोटिस करोगे तो स्टॉक में हमें एक अच्छी खासी तेज़ी तो काफ़ी लंबे समय से देखने को मिल रही है और साथ ही स्टॉक में हमें एक अच्छा खासा वॉल्यूम भी देखने को मिल रहा है, जहाँ पे recently Vodafone Idea, Indus Tower और जो रिलायंस कम्युनिकेशन, इसके रिलेटेड हमें काफ़ी बड़ी अपडेट्स ऐसे देखने को मिल रही है मार्केट में, लेकिन अभी तक इन अपडेट्स पे हमें कोई क्लियर इन्फॉर्मेशन देखने को नहीं मिल रही। लेकिन जिस तेज़ी से स्टॉक आगे बढ़ते हुए नजर आ रहा है, जहाँ से हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं बहुत जल्द gtl infra में हमें कोई बड़ी अपडेट देखने को मिलेगी, जहाँ से ये स्टॉक आपको आगे भी एक रॉकेट बनते हुए नजर आएगा और मे बी बहुत जल्द आपको ये टेन और फिफ्टीन रुपीज़ के टारगेट्स भी आने वाले कुछ दिनों के अंदर दिखाते हुए नजर आ सकता है।
तो आज के लिए बस इतना ही। gtl infra में जैसे कोई लेटेस्ट अपडेट या जैसे कोई लेटेस्ट न्यूज़ होगी तो आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो gtl infra पे आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते अगले वीडियो में। Thank you.